विदिशा जिले के लटेरी में सहायक के खिलाफ लगातार जिला पंचायत और कलेक्ट्रेट में शिकायतें ग्रामीणों द्वारा की गई थी। उसी के चलते राजन यादव के खिलाफ अब जाकर कार्यवाही हो सकी है। राजन यादव रोजगार सहायक और सचिव के पद पर रहा है। राजन यादव के घर पर छापामार कार्यवाही में आज आय से अधिक संपत्ति पाई गई।
राजन यादव के घर से जो कागज मिले हैं उसके अनुसार उसकी आठ साल की नौकरी में दो जे सी बी मशीन खरीदी, जिनमें एक मशीन की कीमत चौपन लाख है और दूसरी मशीन भी पचास लाख के आसपास है। एक कॉलोनी में दो प्लॉट हैं और दो घर हैं। कुल मिलाकर ढाई करोड़ के आसपास की संपत्ति अर्जित की राजन यादव ने। पाँच हज़ार से छह हज़ार की तनख्वाह पाने वाले रोजगार सहायक कैसे करोड़पति बन गया? राजन यादव की तीस से पैंतीस बीघा जमीन बताई जा रही है, जो ग्रामीणों द्वारा बताया गया कि जमीन भी उसने रोजगार सहायक बनने के बाद ही खरीदी थी। कार्रवाई में एक लाख से अधिक की नगद राशि घर पर पाई गई है। एक मामूली रोजगार सहायक के घर से एक लाख से अधिक की नगद राशि पाए जाना भी चमत्कार से कम नहीं है। वास्तव में सचिन और रोजगार सहायकों के ऊपर निष्पक्ष कार्रवाई और जांच की जाए तो ऐसे कई और करोड़पति रोजगार सहायक और सचिव मिल जाएंगे। मध्यप्रदेश में ग्राम पंचायतों में खुलेआम हो रही लूटपाट के लिए ऐसे ही सचिव और रोजगार सहायक जिम्मेदार हैं, जो मनरेगा जैसी योजनाओं के नाम पर भोली भाली जनता को लूट रहे हैं, उनके हक का पैसा खा रहे हैं। ganjbasoda से मुकेश चतुर्वेदी की रिपोर्ट।
किनके यहाँ की गई है और क्या क्या इसमें पाया गया है कार्यवाही में अभी तक?
ये राजन यादव रोजगार सहायक है, यहीं आपके लटेरी ग्राम पंचायत क्षेत्र में, टिलोनी ग्राम पंचायत है और लटेरी तहसील में है।
जी।
शिकायत आई थी तीन मार्च को। आवेदक है हमारे यहाँ नेपाल यादव और रामराज यादव। उन्होंने शिकायत की थी कि इन्होंने दस साल की सरकारी नौकरी इनकी हुई है, दस साल सेवा में आया हुआ है और दस साल में इन्होंने लगभग दो ढाई करोड़ की संपत्ति अर्जित कर ली है। तो उसके परिपालन में हम लोगों ने अपना गोपनीय सत्यापन के तौर पे जो जो हमने जानकारी कलेक्ट की उसके आधार पे आज हम लोगों ने यहाँ छापामारी की कार्रवाई की वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशन में।
जी।
इसमें हमने ये पाया कि इस ये जो कर्मचारी है राजन यादव, दो जे सी बी मशीन, एक तो हिताची कंपनी की पोकलैंड जिसकी कीमत चौवन हज़ार सॉरी चौवन लाख पचास हज़ार है और एक सैनी कंपनी का है जो अड़तालीस लाख है।
चौवन लाख।
और इसके पास एक ब्रेजा कार है, एक ट्रैक्टर ट्रॉली है, एक साइन मोटरसाइकिल जैसे देख रहे हैं आप लोग बगल में ये खड़ी है, ये है। ऐसी काफ़ी संपत्तियाँ ने अर्जित की हैं। और इस बीच जब से नौकरी में आया उसके पश्चात ही इसने कम से कम आठ रकबे की रजिस्ट्री अपने नाम से कराई है। ये हमारे पास पूरे दस्तावेजी साक्ष्य उपलब्ध है। लगभग टोटल कितना होगा?
लगभग कितनी ज़मीन होगी मैडम?
लगभग अभी इनके पास जो आया बत्तीस बीघा, बत्तीस पैंतीस बीघा है अभी। और हमारे कागज़ वागज हम चेक कर रहे हैं, जितना और बढ़ जाएगा अभी तक बढ़ जाएगा।
कितनी जगह ये कार्रवाई की गई है और आप कितनी टीम है यहाँ पे लगी हुई है?
अभी फ़िलहाल दो जगह पे कार्रवाई चल रही है। एक ये जहाँ राजन यादव मुख्य आरोपी रहता है वहाँ, दूसरा उनका जो पिताजी का घर है ग्राम मोरी तिलोनी में।
मकान कितने पाए गए इसमें?
मकान इसमें दो तो इसके प्लॉट पाए गए हैं आपकी ही एरिया में, श्रीजी श्रीजीपुरम कॉलोनी है वहाँ दो प्लॉट का पता चला है और एक यहीं आप पाँच सौ मीटर दूर जाएंगे तो एक दो हज़ार स्क्वायर फीट की ज़मीन पे निर्माणाधीन मकान है, तो एक मकान वो है, एक मकान जिस पे
क्या कार्रवाई होगी इसमें? और
आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का मामला दर्ज किया, भ्रष्टाचार निवारण।
अनुमानित कितनी संपत्ति शो हो चुकी है अभी तक?
अब ये अनुमानित।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।